राजस्थान की सीकर लोकसभा सीट से माकपा सांसद Amra Ram जब ट्रैक्टर पर सवार होकर शपथ लेने के लिए संसद भवन पहुंचे तो उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। आपको बता दें कि लोगों में इसको लेकर तरह तरह की चर्चाएं होने लगी, लेकिन इसके पीछे का एकमात्र इरादा सरकार को संदेश देना था। सांसद ने कहा, मुझे सरकार को यह बताना था कि जिन किसानों को आप रोकने की कोशिश कर रहे हैं, उन्होंने Amra Ram को संसद भेजा है और वो उसी ट्रैक्टर पर आ रहे हैं जिसे आपने तेरह महीनों तक राष्ट्रीय राजधानी में आने नहीं दिया। उन्होंने कहा, अभी भी इस सरकार की पुलिस कहती है कि ट्रैक्टर दिल्ली में प्रवेश नहीं कर सकते। ट्रैक्टर कोई लड़ाकू विमान या टैंक तो है नहीं जो संसद को उड़ा देंगे। बड़ी मशीनें यहां आ सकती हैं। हमारे प्रधानमंत्री करोड़ों की कार का इस्तेमाल करते हैं। किसान और मजदूर जो इस देश की आबादी का पैंसठ प्रतिशत हिस्सा है, राष्ट्रीय राजधानी में आ ही नहीं सकते। वो अब मुझे नहीं रोक सकते क्योंकि लोगों ने मुझे चुना है। देश में कृषि संकट गहरा गया है। किसानों को उनकी फसलों का उचित मूल्य नहीं मिल रहा है, वहीं उपभोक्ताओं को कई गुना अधिक कीमत चुकानी पड़ रही है। इससे किसी का भला नहीं हो रहा। मुझे किसानों ने अपनी आवाज बनाकर संसद तक पहुंचाया है और उनकी ये आवाज पूरे जोर शोर से संसद में गूंजेगी।